ऑलराइट गाइस, स्वागत है आपका इस वीडियो पे। तो यार आप लोगों ने काफी अच्छा खासा रिस्पांस दिखाया है Ninja Kamui के फर्स्ट एपिसोड के ऊपर, तो इसलिए यार सेकंड एपिसोड तो बनता ही है, है कि नहीं। मैंने आपको जैसे कि बताया था कि सेकंड एपिसोड ऑलरेडी आ चुका है और आज हम इसको कवर करने वाले हैं। इसके अलावा मेरे को पता है क्लासरूम ऑफ द एलाइट के सीजन थ्री के भी एपिसोड्स आ चुके हैं, काफी सारे एपिसोड आ चुके हैं, लेकिन एक्चुअली अभी मैंने देखा नहीं है उसको। मैं देख के एक पार्ट के अंदर चार पांच एपिसोड कवर कर दूंगा, मतलब जितने पेंडिंग एपिसोड है उनको एक साथ निपटाने की कोशिश करूंगा। उसके बाद जो वीकली एपिसोड्स आ रहे हैं वो हम कवर करेंगे, ठीक है ना। तो ये आइडिया कैसा लगा आप मेरे को जरूर बताना comment सेक्शन में, या फिर अगर आप चाहते हो कि मैं सिंगल वीडियोस बनाऊं तो वो भी आप मेरे को comment सेक्शन में बता सकते हो। बस ये है कि उसमें टाइम थोड़ा ज्यादा लगेगा, ठीक है। एनीवे, ये सारी बातें हम वीडियो के एंड में कर लेंगे, अभी के लिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें यहाँ पे बताया जाता है कि हमारे इस क्लैन के सीक्रेट यहाँ से बाहर नहीं निकलने चाहिए। ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए कि बाहर के लोगों को हमारे इस आर्ट के बारे में पता चले। ये चीज हमेशा अपने दिमाग में रखना, यही तुम्हारी जिंदगी का मिशन है। ये जो भी हम कर रहे हैं वो इस दुनिया में शांति बनाने के लिए कर रहे हैं। और अभी जो हाल ही में टेररिस्ट अटैक हुआ है उसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था, जिससे पूरी दुनिया कांप उठी है। तो हाल ही में हुई चीजों को मद्देनजर रखते हुए अब हम जापान को अपना मेन अथॉरिटी नहीं मान सकते, इसलिए हम एक और भी ज्यादा ताकतवर नई अथॉरिटी के अंदर काम करेंगे। इसी वजह से हमें अपने इन सीक्रेट आर्ट को फॉरेनर्स के साथ शेयर करना पड़ेगा। इसमें कोई गलत बात नहीं है, ये बस हम जापान के फ्यूचर के लिए कर रहे हैं। और जो लोग भी इस फैसले के खिलाफ है उन्हें एग्जाइल घोषित करके खत्म कर दिया जाएगा। और इस सीन पे हमें यहाँ पे जो का सीन दिखाया जाता है। और लास्ट एपिसोड में जैसे कि आपको याद होगा कि जो की वाइफ और बेटे को मार दिया गया था, इन्हीं निंजास ने मारा था। और ये पूरा इंट्रोडक्शन देखते हुए हमें ऐसा लगता है कि भाई जरूर जो और सारा इनके इस डिसीजन के खिलाफ होंगी। अभी तक तो यही एक्सप्लेनेशन दे सकता हूँ मैं इस सीन के बारे में। तो बेसिकली ये सपना देख रहा होता है जो, और वो अपनी मरी हुई बीवी और बच्चों को देख के शौक हो जाता है, एकदम शौक से उठता है वो, और सामने उसने उस बॉस को लटका रखा था भाई, नंगा करके उसकी वाट लगा के। और मैं यार इस बंदे को देख रहा हूँ ना, ये टोजी जैसा लग रहा है मेरे को, पर टोजी नहीं है यार, ये हरामी है एक नंबर का ये बंदा, ठीक है। यहाँ पे जो की हालत काफी ज्यादा खराब होती है, वो जब उठ के खड़ा होने की कोशिश करता है तो वो बेहोश होकर नीचे गिर जाता है। तभी साइड में से एक बंदे की आवाज आती है कि हिगान, तुमने अपना क्या हाल बना रखा है। तो जो कहता है तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तो यहाँ पे एक बूढ़ा आदमी होता है जो कि बेसिकली एक डॉक्टर होता है, और वो ये कहता है कि मुझे तो ऐसा लग रहा था कि अब मैं तुमसे नर्क के बाद ही मिलूंगा भाई। मतलब इस बंदे को पता था कि इसकी जिंदा रहने की कोई उम्मीद है नहीं। डॉक्टर ये कहता है कि मुझे तुम्हारी वाइफ के बारे में सुन के बुरा लगा, और ये सब हुआ कैसे। तो जो बताता है कि ये जो फेस चेंज करने वाला डिवाइस है ये बिल्कुल भी काम नहीं करता, उन्होंने हमें पहचान लिया तो इसको रिमूव कर देना, इसका कोई काम नहीं है। तो डॉक्टर कहता है कि यार वैसे जब भी मैं तुमसे मिलता हूँ तुम्हारी वाट लगी रहती है, ऐसा क्यों। तो जो कहता है कि यार तुम डॉक्टर हो, जब बंदे की वाट लगेगी तभी तो तुम्हारे पास आएगा, अब हट्टा कट्टा तो आएगा नहीं। तो भाई <laughs> ये भी बात सही है वैसे, है कि नहीं। तो यहाँ पे डॉक्टर देखता है कि जो के हाथ में काफी गहरा घाव होता है, और वो कहता है कि शायद तुमने स्टार्क अवेयरनेस के सीक्रेट आर्ट का इस्तेमाल किया था। तो यार जैसे कि आपको याद होगा कि लास्ट एपिसोड में जो ने अपने हाथ में से एक पिन निकाली थी और वो रेज मोड में आ गया था बिल्कुल, है कि नहीं। तो डॉक्टर ये कहता है अगली बार इसका इस्तेमाल मत करना वरना तुम पक्का मर जाओगे। अरे रुको भाई, इतने में वो देखता है पीछे मोड़ के कि जो कि बैक में भी काफी गहरा घाव होता है, और वो कहता है कि इससे तो तुम्हें अभी तक मर जाना चाहिए था, जिंदा कैसे हो भाई तुम। तो ये वही घाव है जब पीछे से जो के ऊपर अटैक किया गया था, और जो कहता है कि मुझे नहीं पता कि मैं सिर्फ जिंदा क्यों बचा। तो डॉक्टर बताता है कि ऐसा लगता है कि कोई चाहता है कि तुम जिंदा रहो, तो तुम्हें ठीक होने में 6 से 7 दिन लग जाएंगे, तब तक तुम्हें रेस्ट करना है, ठीक है। तो जो कहता है मेरे को बस थोड़ा सा हिलना डुलना है जिससे कि जो बाहर हमारे मेहमान है उससे मैं कुछ उगलवा सकूं। तो डॉक्टर कहता है क्या करोगे उसके बाद? तो जो बताता है कि उसको अपना बदला लेना है, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पे ये डॉक्टर दवाई दे देता है जो को, और जब रात में जो जागता है तो उसकी मरहम पट्टी हो चुकी होती है और वो थोड़ा बेटर महसूस कर रहा होता है। वो देखता है उस कार्ड को जो कि उसे माइक ने दिया था, जिसके बाद वो यहाँ पे इस बंदे के पास आता है, बॉस के पास, ठीक है। उसको वो चाकू से मारना शुरू करता है, लेकिन ये बॉस यही कहता है कि तुम कमीने, तुम चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, तुम जानते नहीं क्या कि मैं एक निंजा हूँ और एक निंजा कभी भी अपना मुंह नहीं खोलता। जिसके बाद जो कहता है हाँ पता है मेरे को। तो भाई ये सुन के तो ये बॉस डर जाता है, फट जाती है इसकी, और ये चाकू वो उसके ही चेस्ट में मार देता है और वो सुबह तक यहाँ पे इसके ऊपर बहुत सारे अटैक्स करता है। तो भाई ये बंदा कहता है भाई चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, मार दो ना मेरे को जान से, ऐसा कब तक करते रहोगे भाई। 1-2 दिन, 3-4 दिन बीत जाते हैं यहाँ पे कंटिन्यूअसली, जो उसको भाई घोंपता रहता है, मारता रहता है, लेकिन उसके बाद भी ये बंदा अपने मुंह से एक शब्द भी नहीं निकालता। ये कहता है कि मेरे को तुम्हारी वाइफ याद है, मैंने देखा तो उसके चेहरे पे कैसा एक्सप्रेशन था, कमाल का था, और तुम्हारा बच्चा वो तो डर के मारे कांप रहा था, लेकिन अगर तुम्हारी वाइफ की बात करें तो उसकी आंखों में बहुत गुस्सा और नफरत भरी हुई थी अंत तक, जब तक मैंने उसको जान से नहीं मारा तब वो चिल्लाने लगी और रोने लगी। जिसके बाद यहाँ पे जो एक माचिस जलाता है और वो कहता है कि देखो मैं ये मेक श्योर करूंगा कि वो जो आंखें थी वो तुम्हारे दिमाग में एकदम छप जाए, क्योंकि जब तुम नर्क में जाओगे तब तुम्हें याद रहेगा, तुम अपनी खुद की चमड़ी उधड़ते हुए सुनोगे, हड्डियां चटकते हुए टूटते हुए देखोगे, रीढ़ की हड्डी फटते हुए देखोगे, और ये सब कुछ तब होगा जब तुम्हारा दिल धड़क रहा होगा, और मैं यकीन से कह सकता हूँ कि मरने के बाद भी तुम शांति से नहीं रह पाओगे। तो यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जो ने जमीन पे पेट्रोल डाल रखा था वो माचिस नीचे गिरा देता है, जिसके बाद यहाँ पे आग लग जाती है और ये बंदा बॉस जल जाता है। और मेरे को पता है यार, मैंने लास्ट एपिसोड में बोला तो तुमसे ये बंदा इतनी आसानी से तो मरने नहीं वाला। अब भाई जो मर के जिंदा हो सकता है तो यार ये बंदा क्या ही चीज है, है ना यार। मैं देखो इसको अहमियत क्यों दे रहा हूँ मुझे नहीं पता भाई कौन है, क्या मकसद है इसका, क्या वजूद है इसका, ठीक है ना। मैं तो अभी स्टार्ट किया है एनिमे, एनीवे मर जाए तो अच्छा ही है। दूसरी ओर हमें माइक का सीन दिखाया जाता है जो कि अपने सीनियर के पास होता है, और उसके सीनियर ने यहाँ पे माइक को इस इन्वेस्टिगेशन से हटा दिया होता है क्योंकि भाई अब इनके ऊपर काफी ज्यादा खतरा है, ठीक है। तो माइक कहता है कि जो कुछ भी एमा के साथ हुआ उसके बाद आप हमें हटाना चाहते हैं इस इन्वेस्टिगेशन से। तो यार ऑब्वियस सी बात है ये लोग ख्याल रख रहे हैं इनका, ठीक है। तो ये बॉस यही कहता है कि देखो तुम्हारा रिटायरमेंट आने वाला है और मैं नहीं चाहता उससे पहले तुम्हारी वाट लग जाए, ठीक है। तो शांति से अपनी जिंदगी जियो और इस इन्वेस्टिगेशन में मत पड़ो, ओके। तो माइक कहता है कि और एमा, एमा का क्या, उसने सब कुछ देखा था, वो ये सब कैसे सह सकती है। तो बॉस कहता है कि तुम उससे जाके फिर से पूछो, मेरे को नहीं लगता उसने ऐसा कुछ कहा है। तो जब माइक यहाँ पे एमा के पास आता है तो एमा कहती है कि देखो यार ये तो बात समझ आ रही है हमको कि ये लोग बहुत बुरी तरह से इस किस्से को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि इस केस में कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। मेरे को तो हंसी आ गई इन सबके ऊपर, हमें अभी के लिए शांत रहना होगा। तो यार माइक को यकीन नहीं होता कि ये ऐसा कैसे कह सकती है एमा, लेकिन एमा ने यहाँ पे जो कि सारी इन्फॉर्मेशन निकाली होती है उसके वाइफ की, उसके बेटे की, और इन सबका बेरहमी से कत्ल कर दिया गया था और इन्होंने नकली नाम यूज कर रखे थे, ठीक है ना। तो यार मैं आपको बता दूं कि वो डॉक्टर जो था वो जो को हिगान के नाम से बुला रहा था या हीगन के नाम से बुला रहा था, तो यार उसका असली नाम हिगन है, जो उसका एलियस था, नकली नाम था। ओके, ये लोग ये नोटिस करते हैं कि पुराने विक्टिम्स की तरह ही थे बिल्कुल, ठीक है, इनका भी कोई हिस्ट्री रिकॉर्ड वगैरह कुछ मिला नहीं इनको, तो इसका तो ये है कि माइक की बात बिल्कुल ठीक थी। तो यार यहाँ पे जो तैयार हो रहा होता है और उसका ये डिवाइस निकल चुका होता है जिससे वो अपना फेस वगैरह चेंज करता है, अपना हुलिया बदलता है, ठीक है। यहाँ पे हमें पीछे एक लड़की की आवाज़ सुनाई देती है और मेरे ख्याल से यार वो जो की वाइफ है, ठीक है, वो यही कहती है कि ये सबकी मदद करेगा, साथ साथ तुम्हारी भी। ओके, इसके बाद यहाँ पे जो तैयार होके बाइक पे निकल जाता है और हमें दिखाया जाता है कि वो अलग-अलग ठिकानों पे जाता है, शायद अपने दुश्मनों को ढूंढने के लिए, लेकिन यहाँ पे उसको कोई भी नहीं मिलता। दिन से रात हो जाती है, रात से सुबह, फिर से रात, और एंड में आकर उसको कुछ भी नहीं मिला होता। दूसरी ओर हमें इधर एक बार का सीन दिखाया जाता है, रोड हाउस बार। यहाँ पे एक पुलिस की गाड़ी आती है, ये बदतमीज पुलिस वाले यहाँ पे आके लड़की छेड़ते हैं, उसके बाद आके इस ओनर से हफ्ता वसूली करते हैं, ठीक है भाई, मतलब औकात नहीं है इन बंदों की कोई। साइड में यहाँ पे एक बंदा बैठा होता है, या फिर मैं कहूँ जो बैठा होता है, और यार तुम मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि इसको जो बोलूँ, हिगान बोलूँ, क्या बोलूँ, तुम जो बोलोगे वो कर लूंगा यार, कुछ भी करता हूँ तुम्हारे लिए तो, नाचने के लिए मत बोलना। एनीवे, तो यार ये पुलिस ऑफिसर जो से कहता है कि जो बाहर बाइक खड़ी है वो काफी कमाल की है, क्या वो तुम्हारी है? एक्चुअली ऐसा है ना कि आजकल बाइक की चोरियां काफी हो रही हैं, कहीं ये उनमें से तो नहीं है, चलो बच्चे अपना लाइसेंस दिखाओ। तो यहाँ पे जो पूरी तरह से इस बंदे को इग्नोर करता है, जिसके बाद ये पुलिस ऑफिसर चढ़ जाता है और आके भाई जो के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन भाई जो आसानी से इसको निपटा देता है और ये लेट जाता है यहीं पे, मोटा साला। तो एनीवे दूसरा पुलिस ऑफिसर तो भाई शांत नहीं बैठेगा, है कि नहीं। अब वो आगे बढ़ता है जो के ऊपर हमला करने के लिए। जब जो यहाँ पे टिप विप दे के पैसे वैसे दे के निकल रहा होता है, तो भाई यहाँ पे जब ये बंदा इसके ऊपर अटैक करता है तो जो मतलब उसके ऊपर मुक्का मारने वाला होता है, लेकिन उससे पहले ही वो रोक के साइड में कर देता है अपना मुक्का, उसकी हवा से भाई ये बंदा उड़ जाता है। अब क्या ही बोलूं यार, पिछला वाला तो बेचारा थोड़ा मोटा भी था, ये पतला है, हवा से ऐसे उड़ जाना अजीब बात है। एनीवे जब जो इधर बाहर आता है तो वो देखता है कि इधर पुलिस की कार खड़ी हुई है, जिसको देख के उसे माइक की याद आती है, जो कि एक स्पेशल एजेंट है, उसने अपना कार्ड दिया था उसे, है ना। दूसरी ओर हमें माइक का सीन दिखाया जाता है और एमा भी इधर कुछ वीआर से हरकतें कर रही होती है। वो बताती है कि आजकल की क्रिमिनल डीलिंग्स वीआर के थ्रू हो रही है, इसलिए उसको इन सब पे नजर रखना होगा और वो इसलिए वीआर यूज कर रही है। एनीवे आजकल ओजा इस फील्ड में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं और ये टेक्नोलॉजी ओजा ही लेके आई है, ठीक है। और तभी यहाँ पे माइक को एक अननोन नंबर से फ़ोन आता है और ये और कोई नहीं बल्कि जो लोगन होता है। यहाँ पे माइक इशारा करता है एमा को इस कॉल को ट्रेस करने के लिए। यहाँ पे लोगन यही कहता है कि मेरे को तुमसे बात करनी है, और तो माइक ये कहता है भाई बात कर तो रहे, क्या दिक्कत है तुम्हें, और कैसे बात करना चाहते हो तुम। तो यहाँ पे जो अपना फोन तोड़ देता है, उसके बाद उसे फिर से कॉल बैक करता है और कहता है कि ये कोई मजाक नहीं है, ठीक है ना। तो माइक कहता है अच्छा अच्छा ठीक है बताओ क्या सीन है। तो जो कहता है मुझे तुमसे मिलना है और जगह तुम डिसाइड करो। तो यहाँ पे माइक डिसाइड करता है जगह चाइनीज रेस्टोरेंट होता है सेंट मार्क्स में, लॉन्ग हाउ बाओ। ओके, यहाँ पे फिर से ये लोग ट्रेस करने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन फिर से नाकाम। एनीवे यार अब तुम मेरे से पूछोगे यार फोन तोड़ दिया था तो फिर से फोन क्यों किया, यार ये लोग ना एनिमे में नहीं करते यार, नहीं करते इतनी चीजें एक्सप्लेन। उसने फोन तोड़ के फेंका मेरे सामने, उसके बाद वो फिर से कैसे कॉल बैक कर रहा है, मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो भाई, मांगा पढ़ के बता दूंगा तुमको, ठीक है ना। एनीवे यहाँ पे जब जो जा रहा होता है तो हमें दिखाया जाता है कि इस पूरी सिटी में एक ही बंदा छाया होता है जो कि ओजा का शायद फाउंडर है। वो यही बता रहा होता है ओजा टेक्नोलॉजी के बारे में कि कैसे ये लोग इस दुनिया को आगे बढ़ाएंगे, है ना। और मेरे को ऐसा लगता है कि इसका काफी बड़ा रोल प्ले होगा इस सीरीज के अंदर। यार ऐसी सी सीरीज मैंने देखी है जहाँ पे टेक्नोलॉजी लोगों की फाट लगा देती है। एनीवे इविल जो चीजें हो रही है ना उसके पीछे इसका हाथ हो सकता है। मैं स्पॉइलर नहीं दे रहा तुमको क्योंकि मेरे को खुद नहीं पता, मेरा ये सिर्फ एजम्पशन है। एनीवे यहाँ पे जो छत पे आ जाता है वो नोटिस करता है कि माइक के आसपास कोई है तो नहीं, अ, कहीं वो बैकअप तो लेके नहीं आया, लेकिन वो अकेला आया होता है। तो माइक यहाँ पे इस रेस्टोरेंट के अंदर आता है और कहता है ओनर से कि तुम थोड़ी लंबी सैर करके आ जाओ, मेरे को यहाँ पे अकेले कुछ काम है। तो ये बंदा कहता है भाई मेरी दुकान है, मैं क्यों निकलूँ यहाँ से। तो <laughs> माइक ऑब्वियसली यार उसको भगाने की कोशिश करता है क्योंकि वो अकेले में मीटिंग करना चाहता है जो के साथ। और यहाँ पे जो फाइनली आ चुका होता है और ये ओनर भी मान जाता है सिर्फ तीस मिनट के लिए, वो यहाँ से चला जाता है और वो कहता है कि कुछ तोड़ना फोड़ना मत, ऑर्डर्स यहीं पे रखे, लोग आके अपने आप ले जाएंगे डिलीवरी बॉयज। ओके, यहाँ पे जो अंदर आता है और माइक उससे पूछता है कि मैं तुम्हारा चेहरा देखना चाहता हूँ, मैं पता कैसे करूंगा कि तुम असली हो। तो यहाँ पे जो वो कार्ड दिखाता है जो कि माइक ने उसको दिया था। तो माइक कहता है कि इससे कोई प्रूफ नहीं होता, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो आके बैठ जाता है और वो कहता है कि मैं तुमसे बस बात करना चाहता हूँ, मैं पता लगाना चाहता हूँ कि तुम्हें कोई लीड मिली या नहीं, कुछ पता चला या नहीं इन सीरियल किलिंग्स के बारे में। तो माइक कहता है कि उसके बदले क्या तुम मेरे सवाल का जवाब दोगे? तो जो कहता है हाँ जरूर। जिसके बाद यहाँ पे भाई माइक अपनी गन निकाल लेता है, अपनी औकात दिखाई देता है यार ये बंदा। मैंने इससे एक्सपेक्ट नहीं किया था, मेरे को लगा था शांति से आके बात कर लेगा, क्या कर रहा है ये बंदा। एनीवे चलो ठीक है, इसके हिसाब से ठीक है, अ, लेकिन, अ, ये उसे घुटने पे बैठने के लिए बोलता है और कहता है कि अपने आप को सरेंडर कर दो। यहाँ पे कुछ डिलीवरी बॉयज आते हैं, एक दो तीन, जो कि अपने अपने ऑर्डर्स लेके चले जाते हैं। एंड में एक बंदा आता है और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि कोई ऑर्डर नहीं है, इसका मतलब ये है कि इस बंदे में कुछ खराबी है। ये बंदा पलक झपकते भाई अटैक करता है जो के ऊपर, लेकिन जो इसके अटैक से इजीली बच जाता है। इस बंदे के पास दो सिकल्स होते हैं और ये काफी ज्यादा खतरनाक भी होते हैं। यहाँ पे दो तीन बार ये बंदा माइक के ऊपर हमला करने की कोशिश करता है क्योंकि माइक भाई क्यों भाई ये बंदे अजीब ही होते हैं भाई, शूट करने लग गया उसके ऊपर भाई, इसको पता है जब इसकी वाट लगने वाली है, वो इतना फुर्तीला है भाई, दिख भी नहीं रहा वो बंदा इसको, तो क्यों चला रहा है गोलियां बेफालतू में। एनीवे इस बंदे के चार हाथ हो चुके होते हैं भाई और ये चारों हाथों से जो से लड़ने की कोशिश करता है और जो फाइनली यहाँ पे अपनी एक और सीक्रेट आर्ट का इस्तेमाल करके खुद के भी भाई पीछे से चार हाथ और दो मुंह निकाल लेता है और फिर भाई इसको आमने सामने की टक्कर देता है। ये देखता है कि अब ये भी दो हो चुके हैं और जो भी इसको टक्कर देने के लिए भाई आग वाग लगा देता है अपनी ब्लेड्स के अंदर और इन दोनों की ही वाट लगा देता है, मुंह से आग वाग निकालता है। बहुत खतरनाक सीन। एनीवे काफी कमाल की, अ, परफॉर्मेंस थी, तालियां बजनी चाहिए इन लोगों के लिए। एनीवे माइक यहाँ पे इस बंदे का चेहरा देखता है तो उससे पूछता है कि उस बंदे का क्या हुआ जो कि हॉस्पिटल में था। तो इधर जो अपना डिवाइस बाहर निकालता है और चेंज करके दिखाता है अपना चेहरा फिर से और बताता है कि मैं एक निंजा हूं और साथ ही साथ वो लोग भी निंजा थे जो कि हॉस्पिटल में मेरे ऊपर अटैक करने आए थे। इससे पहले कि ये आगे की बात कर पाए, बाहर आके एक वैन रुकती है और भाई धड़ाधड़ गोलियां बरसाना शुरू कर देती है। वो कह रहा है भाई चल कह रहा है यहाँ पे देख तो लो अंदर वो बंदा है नहीं है, चलो देख लिया होगा, मान लेते देख लिया होगा, लेकिन उसके बाद ये बंदा यहाँ पे मिसाइल लॉन्चर निकाल देता <laughs> एनीवे भाई मिसाइल लॉन्चर निकाल के फुट ठोक देता है यहाँ पे, और ये दोनों कवर ले चुके होते हैं उसके बाद, और ये वैन में बैठ के निकल लेते हैं सारे के सारे लोग। भाई कंफर्म ही कर लेते एक बार कि मरा नहीं मरा, चलो ठीक है यार दो ही लोग थे, मिसाइल लॉन्चर से तो मर ही गया होगा, लेकिन ऐसा है नहीं। माइक भी बच चुका होता है और जो इधर से निकल चुका होता है छत पे। यहाँ पे माइक देखता है कि भाई उसका आर्मर भी चीर दिया इस हथियार ने, ये कैसा है भाई, किस एलियन के बच्चे ने बनाया है, ये कौन लेके आया इसको पृथ्वी पे। और तभी पीछे एक अनाउंसमेंट होती है, वही डिस्प्ले हमें दिखाया जाता है ओजा टेक्नोलॉजी के बारे में, ठीक है। और मेरे को लग ही रहा है यार इन सब के पीछे ना इसी का हाथ है। स्पॉइलर नहीं देना, बट स्पॉइलर है ही नहीं मेरे पास भाई, मैं अपने मन से बता रहा हूँ तुमको, मेरे को ऐसा वाइब्स आ रही है। तो दूसरी बार हमें एक निंजा का सीन दिखाया जाता है, शक्ल नहीं दिखाई जाती उसकी, जाई नाम होता है उसका, और वो आके अपने मास्टर को बताता है कि वो अभी भी जिंदा है, यानी कि हिगान या फिर मैं बोलूँ जो लोगन, ठीक है। तो यार ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है, और दूसरी बार वॉइस ओवर कर रहा हूँ भाई, क्योंकि मैंने वॉइस ओवर किया था तुम्हें ये वीडियो मिल जाती 6-7 बजे, लेकिन क्या है ना, मैंने वॉइस ओवर किया और एपिसोड चलाते साथ ही साथ साथ वॉइस ओवर करता हूँ, बट म्यूट करना पड़ता है एपिसोड, बट वो नॉइज आ गई बीच में, तुम समझ जाओ यार, प्लीज समझ जाओ। एपिसोड के साथ साथ वॉइस ओवर करता हूँ, म्यूट करके करता हूँ तो क्लीन रहता है, गलती से म्यूट करना भूल गया तो उसकी भी नॉइज ऐड हो गई, और तुमने ऐसा पहले भी देखा होगा वीडियोज में, गलती हो गई माफ़ कर देना, बट अभी तुम्हें वीडियो मिल रही है तो इसके लिए लाइक कर दो यार, जीप थक गई मेरी दो बार वॉइस ओवर करके। और हाँ एक चीज़ है, तुमने इस वीडियो में ना कुछ अलग देखा होगा। दिक्कत क्या है ना, पहले मैं वन पंच मैन की वीडियोस करता था ना, मैं काफ़ी खुश रहता था और मैं फनी वे में उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता था, जो लोग जो कि लोगों को काफ़ी पसंद भी आता था। अभी कल एक comment आया था मेरे को, वो कह रहा कि मैं 3 साल से आपका देख रहा हूँ चैनल और आपका स्टाइल अच्छा है, लेकिन अब आपको थोड़ा चेंज करना चाहिए स्टाइल, थोड़ा फनी वे में बनाओ। तो यार बताना मेरे को इस वीडियो में मैं सक्सेसफुल हुआ या नहीं, थोड़ा सा फनी मैंने करने की कोशिश की थी, तो <laughs> एंड तक जो लोग रुके होंगे वैसे भी वो मेरे दिल के साथ ही होंगे यार, जो कि मेरी बात सुन रहे होंगे अभी तक। Thank you so much. Anyway अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, Subscribe कर लो अगर चैनल पे नए हो तो, और अगर इस एपिसोड के फाइट सीन्स देखना चाहते हो तो मेरे Telegram Channel पे जाके देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पे जाके मैं शेयर कर दूंगा, बट एक हफ्ते में डिलीट हो जाएगा, तो जाके जल्दी से देख लो। अ, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।